हेलो, गुड इवनिंग, मैं Pawan Rao YouTube channel maths with Pawan Rao में रेलवे वाले स्टूडेंट को पढ़ा रहा हूँ geometry. आज हमारी सेकंड लास्ट क्लास है और कल मैं आप लोगों को इसके क्वेश्चंस प्लस आप लोगों को पॉलीगन, जो दो चीज़ें हमारी बची हुई हैं वो मैं आप लोगों को इसमें सोल्व करवा दूंगा। कल हम लोग geometry ख़त्म कर लेंगे और उसके बाद जो भी चैप्टर आप लोगों को पढ़ना हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। तो आइए फिर आज की क्लास हम लोग शुरुआत करते हैं और उससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं, ये वाला जो हमारा बैच है ये ओनली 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 और ओनली फॉर है रेलवे वाले स्टूडेंट्स, प्लस जितने भी अदर स्टेट लेवल के एग्जाम्स होते हैं और उसमें कहीं पर अगर geometry आती है तो फिर उन लोगों के लिए मैं पढ़ा रहा हूँ। ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ, इससे बाहर geometry आपके सामने आएगी नहीं, चाहे आप लोग रेलवे का कोई भी एग्जाम देना। आप लोगों को पता होगा अभी तक मैं आप लोगों को लाइन, एंगल, ट्रायंगल, सर्किल और क्वाड्रिलेटरल के काफ़ी सारे पार्ट आप लोगों को पढ़ा चुका हूं। क्वाड्रिलेटरल का सिर्फ एक पार्ट बचा अपने पास Trapezium, उसके बाद सिर्फ पॉलीगन बचेगा जो मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा अगली क्लास में। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं आज की क्लास Trapezium या समलंब चतुर्भुज। सबसे पहली बात, Trapezium या समलंब चतुर्भुज होता क्या है? कोई भी चीज अगर आप लोग देखते हो तो पहले ये तो पता होना ही होना चाहिए कि ये होता क्या है। देखिए, मैं हर बात ये मानकर चलता हूं कि आप लोगों को कुछ भी नहीं आता, धीरे धीरे हम लोग सिस्टमेटिक तरीके से आगे बढ़ते हैं। शुरुआत में मैंने ऐसे माना है कि आपको कुछ भी नहीं पता, Trapezium होता क्या है ये भी नहीं पता, लेकिन धीरे धीरे अपने स्टैंडर्ड को हम लोग बढ़ाते जाएंगे और Trapezium का इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर पहला जो पॉइंट है कि Trapezium या समलंब चतुर्भुज सर होता क्या है, याद रखना Trapezium या समलंब चतुर्भुज जो होगा, ये बात हमेशा आप लोग याद रखना, ऐसा कोई भी क्वाड्रिलेटरल, ऐसा कोई भी चतुर्भुज, चतुर्भुज क्या होता है, क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, जिसकी चार साइड इक्वल हो, सॉरी जिसकी चार साइड हो, चार साइड इक्वल नहीं, सिर्फ जिसकी चार साइड हो उसको हम लोग बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। तो ऐसा कोई भी क्वाड्रिलेटरल जिसकी चारों साइड इक्वल और प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री तो स्क्वायर। ऐसा कोई भी क्वाड्रिलेटरल जिसकी चारों कोण नब्बे डिग्री और अपोजिट साइड बराबर तो रेक्टेंगल। ऐसा कोई भी क्वाड्रिलेटरल, ऐसा कोई भी चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर लेकिन प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री नहीं होता तो उसका स्पेशल नाम रोम्बस। ऐसा कोई भी क्वाड्रिलेटरल जिसके अपोजिट साइड बराबर और पैरेलल लेकिन प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री नहीं होता तो उसको बोलते हैं हम लोग पैरेललोग्राम या समांतर चतुर्भुज। और इतनी चीज मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, आपको अगर याद है तो उनको बहुत डिटेल से उनके प्रत्येक के 14 पॉइंट्स मैंने पढ़ाए थे। आप लोग पिछले क्लासेस अगर देखोगे, पूरी सीरीज अगर देखोगे तो ऐसा नहीं हो सकता आपका maths कितना भी वीक हो, मैं आप लोगों को कंप्लीट maths सिखा सकता हूं, लेकिन ये सीरीज आप लोग कंप्लीट देखना।
यहां पर मैं आप लोगों को क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं या क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, ट्रिपेजियम या समलंब चतुर्भुज जो होता है उसकी, अब ये भी एक क्वाड्रिलेटरल होता है, ये भी एक चतुर्भुज होता है, तो फिर ट्रिपेजियम इस कौन क्या बोलते हैं, क्या होता है ट्रिपेजियम? ऐसा कोई भी क्वाड्रिलेटरल जिसकी दो साइड तो पैरेलल होंगी और दो साइड पैरेलल नहीं होंगी, दो साइड पैरेलल और दो साइड पैरेलल नहीं होंगी। ये जो अनपैरेलल साइड है बराबर होना जरूरी नहीं है, लेकिन कभी बराबर अगर हो जाए, बराबर होना जरूरी नहीं है, लेकिन कभी भी अगर आपको अगर अनपैरेलल साइड्स अपने पास बराबर अगर हो गई तो ये बात ध्यान रखना, अनपैरेलल साइड ये वाली और अनपैरेलल साइड ये वाली, ये अगर दोनों बराबर हो गई तो इसका नाम अपने पास आता है आइसोसेलेस ट्रिपेजियम। ये दोनों तो पैरेलल तो है ही, अनपैरेलल साइड अगर कभी बराबर हो गई तो इस चीज का जो नाम होगा इसको हम लोग बोलते हैं आइसोसेलेस ट्रिपेजियम, इसका नाम होगा समद्विबाहु समलंब चतुर्भुज, समद्विबाहु समलंब चतुर्भुज। ये अपने पास अचानक से कभी कभार क्वेश्चन आ जाता है। क्वेश्चन क्या आ जाता है, किसी बड़े क्वेश्चन के बीच में वो लिखता है, किसी भी बड़े क्वेश्चन के बीच में वो लिखता है कि समद्विबाहु समलंब चतुर्भुज आइसोसेलेस ट्रिपेजियम। तो बस इतनी बात आप लोगों को पता होनी चाहिए कि आइसोसेलेस ट्रिपेजियम या समद्विबाहु समलंब चतुर्भुज हम लोग उसको बोलते हैं जो जिस ट्रिपेजियम की दो अनपैरेलल साइड अगर कभी भी बराबर हैं तो इसको हम लोग बोलेंगे। अब बात यह है कि सर ये दोनों अपने पास इसकी कोई प्रॉपर्टी है तो वो भी बता दो। ध्यान रखना अपने पास यहां से परपेंडिकुलर डालने पर ये और इधर से अगर हम लोग परपेंडिकुलर डाल दें तो फिर ये वाली डिस्टेंस और ये वाली जो डिस्टेंस होगी ये ऑलवेज इक्वल होगी। ये बात आप लोग ध्यान रखना। ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी अगर x है तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी x होगी, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ये बात आप लोग ध्यान रखना। अब सर बात है कि क्यों होगी, मैंने आपको बहुत अच्छे से बहुत सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाया है, याद रखना, ध्यान रखना है छोटी छोटी चीजें मैंने आपको सिखाया है, मैंने आपको बताया है। ट्रायंगल में मैंने बहुत डीप से ये चीजें पढ़ाई आपको। दो अन पैरेलल साइड के बीच की डिस्टेंस तो हमेशा बराबर होती है, ध्यान रखना भाई। ये अगर एच है तो ये भी अपने पास एच। अब मैं इस वाले ट्रायंगल की और इस वाले ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं तो दोनों में एक कोण तो अपने पास नब्बे डिग्री है। नब्बे डिग्री सर क्यों है, हमने खुद ने परपेंडिकुलर डाला है, एक कोण तो नब्बे डिग्री। हाइपोटेनस दोनों का बराबर है, हाइपोटेनस बराबर क्यों है, गिवन है। आइसोसेलेस ट्रिपेजियम में ये दोनों बराबर होती ही होती हैं इसलिए बराबर है। और क्या अपने पास यहाँ पर बीच वाली साइड, ये वाली पैरेलल साइड के बीच की डिस्टेंस बराबर होती है, तो दोनों के दोनों ट्रायंगल आर एच एस, एक तो राइट एंगल समकोण, एक कर्ण हाइपोटेनस और एक साइड बराबर, तो क्या आर एच एस से दोनों के दोनों त्रिभुज अपने पास यहाँ पर कॉन्ग्रेंट हो गए क्या? और कॉन्ग्रेंट होते ही सब कुछ बराबर, तो बची हुई साइड भी बराबर होगी, ये वाली साइड और ये वाली साइड अपने पास बराबर होगी, और बचा हुआ कोण भी बराबर होता है। ध्यान रखना आइसोसेलेस ट्रिपेजियम का ये कोण अगर थीटा है।
साइड तो बराबर होती ही होती है, ये वाली साइड और ये वाली साइड तो बराबर हो ही जाएगी, ये तो बराबर होती ही होती है, ध्यान रखना। ये एंगल भी इसके बराबर हो जाता है क्योंकि सब कुछ बराबर होता है, तो ये एंगल भी इसके बराबर हो जाएगा, याद रखना, याद रखना। अब आगे जितनी भी चीजें मैं पढ़ाऊंगा वो अपने पास जरूरी नहीं कि आइसोसेलेस ट्रिपेजियम में पढ़ा रहा हूं, प्रत्येक ट्रिपेजियम में अनपैरेलल साइड बराबर होना जरूरी नहीं होता। अगर कभी बराबर हो गई कंडीशन है तो उसको आइसोसेलेस बोलेंगे। और आइसोसेलेस में दो प्रॉपर्टी होती है, ये एंगल इसके बराबर होगा, ये साइड इसके बराबर होगी। कभी भी आपके सामने ये चीजें काम में आ सकती हैं, या आप लोग याद रखना, ध्यान रखना सारे बच्चे। प्रत्येक ट्रिपेजियम में ध्यान रखना है, बराबर नहीं होती। अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो ट्रिपेजियम में अपने पास यहां से परपेंडिकुलर डालने पर और यहां से परपेंडिकुलर डालने पर अब की बार ये और ये बराबर होना जरूरी नहीं है, ये अलग होगी, ये अलग होगी, क्योंकि ये दोनों इक्वल नहीं होती। तो हम लोग ये वाला ट्रिपेजियम पढ़ने वाले हैं। आइसोसेलेस के बारे में तो जो पॉइंट थे वो मैंने बता दिया। अब हम लोग ट्रिपेजियम की कुछ बेसिक प्रॉपर्टी, कुछ बेसिक अप्रोच में आप लोगों को बताने वाला हूं। एक बात मुझे बताइए सभी लोग, ये दो चीजें मैंने ट्रायंगल में आप लोगों को याद करवाई होंगी, अगर आप लोगों को पता हो तो। दो जो चीजें हैं वो ट्रायंगल में मैंने हमेशा आप लोगों को याद करवाई होंगी, मैंने आप लोगों को सिखाया होगा या सिखाने की कोशिश जरूर की होगी कि भाई इसको याद करना, इस पर बेस्ड क्वेश्चन आता है। अगर नहीं सिखाई तो अब सीख लो। किसी बच्चों को लगता है कि नहीं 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 बताई सर, तो उस चीज को आप लोग अब सीख सकते हैं। याद रखना, कभी भी अगर अपने पास ऐसा है कि किसी भी ट्रायंगल में अगर पैरेलल लाइन खींच दी जाए, किसी भी ट्रायंगल में अगर पैरेलल लाइन खींच दी जाए यहाँ से यहाँ से, तो दोनों के दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाते हैं। छोटे वाला ट्रायंगल और बड़े वाला दोनों के दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे। क्या याद है क्या? क्योंकि ये वाला एंगल इसके बराबर, ये वाला एंगल इसके बराबर, और ये कॉमन होने के कारण बराबर है। सर ये बराबर क्यों हुआ? आप लोगों को क्या पता है क्या कि कॉरस्पॉन्डिंग एंगल संगत कोण बराबर होते हैं? ये छोटी छोटी चीजें अब आप लोगों को मुझसे पहले पता होना चाहिए, इस टाइप की चीजें, तो दोनों के दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाता है। ट्रायंगल में ध्यान रखना, कभी भी अगर अपने पास इस प्रकार से है, क्या अगर ये दो लाइन पैरेलल हैं, इसको आप लोग इसको मिलाओगे, जब भी जेड बन रहा हो ऑल्टरनेट एंगल बराबर होता है, एकांतर कोण बराबर होते हैं, तो ये वाला एंगल अगर एक्स है तो ये भी कितना होगा, एक्स होगा। और ये वाला एंगल अगर वाई है यहाँ से यहाँ तक, ये वाला एंगल अगर अपने पास वाई है तो जेड बन रहा है तो ये वाला भी कितना होगा, वाई। और वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर होते ही होते हैं, तो दोनों के दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। मुझे बताइए तीनों एंगल बराबर होते ही दोनों के दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। तो यहाँ पर दो प्रॉपर्टी ट्रायंगल की हमेशा याद रखिए, अगर ये दोनों लाइन पैरेलल है तो इसको इससे मिलाने पर और इसको इससे मिलाने पर छोटे वाला और बड़े वाला दोनों सिमिलर हो जाते हैं, दोनों समरूप हो जाते हैं। और दो ट्रायंगल अगर सिमिलर हैं तो भुजाएं समान नहीं होती, समान अनुपात में होती हैं, साइड्स इक्वल नहीं होती, प्रोपोर्शन में होती हैं, सेम रेशियो में होती हैं। मुझे बताइए कि ये बात आपको याद है क्या? तो ये चीज मुझे बताओ, इसको इससे मिलाने पर ट्रायंगल में जो ये चीज पढ़ाई है इसको मैं यहां पर रिलेट करूंगा।
ट्रायंगल की जो मैंने यहाँ पर पॉइंट आपको पढ़ाया है उसको यहाँ पर रिलेट करूंगा, इसको इससे मिलाने पर और इसको इससे मिलाने पर क्या ये ट्रिपेजियम बन गया क्या? दो लाइन पैरेलल और मिलाते एक क्वाड्रिलेटरल बन गया, और क्वाड्रिलेटरल के अगर दो साइड पैरेलल हैं तो इसको बोलेंगे हम लोग ट्रिपेजियम या समलंब चतुर्भुज। बोलिए ठीक है क्या? तो समलंब चतुर्भुज की एक प्रॉपर्टी जो हमारे पास निकल कर आई वो क्या है, देखिए आप लोग, मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। यहां पर इसकी जो प्रॉपर्टी है, यहाँ पर पहला दूसरा या जो भी अपने पास हम लोग लिखें, यहाँ ध्यान रखना किसी भी ट्रिपेजियम के लिए, समलंब चतुर्भुज के लिए ध्यान से समझने की कोशिश करो भाई। अगर हम लोग इसको और ये दोनों पैरेलल हैं तो याद रखना इसको इससे मिलाने पर यहाँ पर इसको, इसका डायगोनल है ये वाला, तो दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को इक्वली बाइसेक्ट तो नहीं करते, दोनों डायगोनल्स अपने पास एक दूसरे को इक्वली बाइसेक्ट नहीं करते, नहीं करते और नहीं करते। लेकिन याद रखना, क्या आपको पता है क्या कि ये वाला एंगल अगर x है, दो लाइन पैरेलल है, तो जब भी ऑल्टरनेट एंगल z बन रहा है, ये x है तो ये भी अपने पास x होगा, ये अगर अपने पास y है तो ये भी अपने पास y होगा, और वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर होते ही होते हैं, तो ये ऊपर वाला ट्रायंगल और नीचे वाला ट्रायंगल दोनों के दोनों सिमिलर हो गए, और दो ट्रायंगल अगर सिमिलर हैं तो भुजाएं समान अनुपात में होंगी। यहां से मुझे बताइए, तो याद रखना इसके दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को इक्वली बाइसेक्ट नहीं करते, लेकिन दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को समान अनुपात में होते हैं, सेम रेशियो में काटते हैं। यानी इसका रेशियो अगर दो अनुपात तीन होगा तो इसका रेशियो भी दो अनुपात तीन होगा। तो सिमिलरिटी से हम लोग लिख सकते हैं डी ओ अपॉन अपने पास बी ओ बराबर अपने पास लिख सकते हैं सी ओ अपॉन अपने पास कितना होगा ए ओ, और बराबर लिख सकते हैं हम लोग C D upon A B. ये बात हम लोग लिख सकते हैं। बोलिए एकदम ठीक है क्या? तो ये बात ध्यान रखना, यदि कभी भी इस पर बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, इस टाइप के क्वेश्चन हम लोगों को मिल सकते हैं, तो ये प्रॉपर्टी आप लोगों को याद होनी चाहिए। इसके दोनों डायगोनल्स एक दूसरे को समद्विभाजित नहीं करते, इक्वली बाइसेक्ट नहीं करते, लेकिन समान अनुपात में होते हैं। अगर ये कभी दिया हुआ है कि ये दो अनुपात सात है तो दूसरे वाले का रेशियो बताओ, तो ये हंड्रेड परसेंट ये भी कितना होगा, दो अनुपात सात होगा, और फिर ये साइड भी कौन से रेशियो में होंगी, दो अनुपात सात में। एक का रेशियो पता लग गया दो और सात है, तो इसका रेशियो भी CO और इसका रेशियो भी टू इस टू सेवन होगा, CD और AB का रेशियो भी टू इस टू सेवन होगा। उम्मीद है सारे बच्चे अच्छे से ढंग से बढ़िया तरीके से आप लोग समझ पाए होंगे। एक प्रॉपर्टी आप लोग ध्यान रखना किस चीज की, ट्रायंगल की, क्योंकि मैं आपको ट्रायंगल अच्छे से पढ़ा कर आया हूं, लेकिन कभी कभार एरिया से रिलेटेड चीजें आ जाती हैं। मेंसुरेशन आगे मैं कभी आप लोगों को पढ़ाऊंगा। नेक्स्ट चैप्टर आप लोग कौन सा पढ़ना चाहते हो ये कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर लिखना, मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा, मैं आप लोगों को सिखा दूंगा। यहां पर मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं या क्या सिखाना चाह रहा हूं, दो पैरेलल लाइंस के बीच।
दो पैरेलल लाइंस के बीच, ध्यान से समझना क्या मैं बताना चाह रहा हूं या क्या मैं सिखाना चाह रहा हूं। दो पैरेलल लाइंस के बीच और एक ही आधार पर आप लोग कितने भी ट्रायंगल बना लो, दो पैरेलल लाइंस के बीच और एक ही आधार पर आप लोग जितने चाहो उतने ट्रायंगल बना लो, बेस सेम होना चाहिए एक ही आधार पर। दो पैरेलल लाइंस के बीच और एक ही आधार पर आप जितने चाहो जहां चाहो आप लोग ट्रायंगल बना लो, सभी का एरिया बराबर बराबर होता है। ये बात आप लोग ध्यान रखना, कितने भी ट्रायंगल आप लोग बना लीजिए। सर ऐसा क्यों, मैं लाइन क्या बोल रहा हूँ उस चीज को आप लोग ध्यान से समझिए। दो पैरेलल लाइंस के बीच और एक ही आधार पर, दो पैरेलल लाइंस के बीच और एक ही आधार पर, तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? तो आप लोग कहोगे सर एरिया का फॉर्मूला होता है half into base into height. Area का जो फॉर्मूला होगा वो अपने पास half into base into height होता है। तो दो पैरेलल लाइन बोलते ही हाइट तो सेम होगी, दो पैरेलल लाइन के बीच दूरी हमेशा सेम रहनी है, तो दो पैरेलल लाइन बोलते हाइट सेम होगी और बेस मैंने सेम बोला है, दो पैरेलल लाइन के बीच हाइट सेम होगी और एक ही आधार पर, एक ही आधार बोला है तो एरिया हमेशा बराबर बराबर होगा। आप कहोगे बिल्कुल ठीक है सर, लेकिन ये ट्रिपेजियम में क्यों पढ़ा रहे हो, ये बात हमारे थोड़ा सा दिमाग में नहीं घुस रही है। ये बात तो ठीक है, एरिया में ये पढ़ा दोगे आप वापस, लेकिन यहाँ पर ये चीज पहले मेंसुरेशन पढ़ाने से पहले ये क्यों बता रहे हो? मैं इसलिए बता रहा हूँ, देखना ट्रिपेजियम की एक प्रॉपर्टी जो आप लोगों को याद रखनी चाहिए, ध्यान रखना। क्या अपने पास यहाँ पर ये जब भी अपने पास दोनों पैरेलल होंगी, ये लाइन अगर पैरेलल है अपने पास, इसको मैं नाम देता हूं ए बी सी और डी, तो सभी लोग मुझे ये बताइए इसका ये डाई, अगर हम लोग यहां से ये डायगोनल मिला दें एक तो, तो क्या लाइन तो पैरेलल है क्या? आप कहोगे हाँ सर दोनों लाइन पैरेलल है, दो लाइन पैरेलल है, ए बी आधार सेम है, तो मुझे बताइए क्या अपने पास दो जो ट्रायंगल बने ए डी बी का एरिया और मुझे बताओ दूसरा ए सी बी का एरिया क्या बराबर होना है क्या? दो पैरेलल लाइंस के बीच और एक ही आधार, ए बी आधार मैंने सेम लिया है, लाइन पैरेलल है, तो अगर मैं आपसे पूछना चाहूं मुझे बताओ ट्रायंगल ए डी बी का एरिया, ट्रायंगल ए डी बी का एरिया, यहां पर ध्यान से सुनना आप लोग, बराबर होगा क्या दो पैरेलल लाइंस के बीच और आधार ए बी लेना है तो ए डी बी का एरिया और आप कहोगे सर ए सी बी का एरिया दोनों बराबर होंगे, ए डी बी का एरिया और ए सी बी का एरिया ये दोनों अपने पास इक्वल होंगे। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। अब मुझे ये बताओ आप लोग, इन दोनों में से अगर मैं ए ओ बी घटा दूं, ये दोनों बराबर हैं, कहीं भी लिखा हुआ है एक्स बराबर अपने पास वाई, क्या दोनों तरफ से दो घटा सकता हूं क्या? कोई फर्क थोड़ी ना पड़ेगा, दोनों तरफ से दो घटा दोगे, इधर से भी दो, बराबर बराबर चीज घटा सकते हो। तो अगर मैं यहां से इसमें से भी ए ओ बी घटा दूं, ए डी बी के एरिया में से माइनस कर दें हम लोग ट्रायंगल ए ओ बी का एरिया।
और इसमें से भी हम लोग माइनस कर दें ट्रायंगल ए ओ बी का एरिया, क्या बराबर बराबर चीजें घटा सकते हैं क्या हम लोग, माइनस कर सकते हैं? जब भी दो चीजें बराबर हैं तो इसमें दोनों तरफ से सेम पॉइंट आप लोग माइनस कर सकते हो, दो तीन पांच सात जो भी आप लोग चाहो। तो मैंने ए ओ बी का एरिया माइनस कर दिया। देखना ध्यान से समझने की कोशिश करना प्रत्येक बच्चा यहाँ पर, फिर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है क्या वो चीज मैं आप लोगों को याद करवा दूंगा। मैं आपको क्या कह रहा हूं, ए डी बी का जो एरिया है उसमें ए ओ बी का एरिया अगर घटा दिया, ए डी बी में से ये अगर ए ओ बी घटा दिया तो मुझे बताइए बचा क्या, तो आप कहोगे सर ए ओ डी बचेगा। तो इसमें से घटाओगे तो एरिया किसका बचेगा, ए ओ डी का एरिया। अपने पास ए ओ डी का जो एरिया है, एरिया मतलब क्षेत्रफल, भाई हिंदी मीडियम वाले बच्चे इतना तो आप लोग जानते होंगे मैं उम्मीद करता हूं। और इधर मुझे बताइए अगर हम लोग ए सी बी में से ए ओ बी अगर घटा देते हो तो क्या अपने पास बी ओ सी का एरिया बचेगा क्या, ट्रायंगल बी ओ सी का एरिया। ये दोनों अपने पास बराबर होते हैं। ये बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ, ये चीज मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ। क्या बताना चाह रहा हूँ कि जो अनपैरेलल साइड के पास वाले दो जो ट्रायंगल बनेंगे, अनपैरेलल साइड के पास वाले जो दो ट्रायंगल बने, इन दोनों का एरिया ऑलवेज इक्वल होता है, ऑलवेज इक्वल होता है। ये बात आप लोगों को पता होनी चाहिए। किसके पास अनपैरेलल साइड जो बनेंगी उनके पास वाला जो एरिया होगा वो ऑलवेज इक्वल होगा, ऑलवेज इक्वल होगा। सर बात समझ में आ गई, तो आप हम इसको काम में कहाँ लेंगे, ये याद तो हो गया, लेकिन ये चीज काम में कहाँ लेंगे, ऐसा क्वेश्चन आपके दिमाग में बन रहा होगा। तो पहली बात तो ध्यान रखना कि कोई भी अगर चतुर्भुज है, आप लोग मेरी सीरीज अगर ध्यान से पढ़ोगे, ढंग से पढ़ोगे, मैं हर चीज एक दूसरे से रिलेट करके पढ़ाता हूँ। ट्रायंगल को यहाँ काम में लेता हूँ। अगर आपका ट्रायंगल ढंग से पढ़ा हुआ है तो आधी चीजें आपको पहले से लगेगा कि हाँ, पता तो नहीं लगेगा कि यहाँ पर वो काम में लेनी है क्या, लेकिन मेरे बताने के बाद आपको लगेगा हाँ यार ये चीज मुझे आती थी। तो जो भी सीरीज आपकी है मैं पीछे से चीजें उठाकर बिल्कुल समझाकर अच्छे से आपको पढ़ाने की कोशिश करता हूं। तो जो भी चीजें आपके पास हैं उसको आप लोग पहले वाली जो चीजें हैं उसको ध्यान से पढ़ा करो, अच्छे से पढ़ा करो और सीखने की कोशिश किया करो। यहाँ पर मैं आप लोगों को क्या बता रहा था, यहाँ पर मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं। मुझे आप लोग एक बात बता दीजिए, क्या अपने पास ये पता है क्या, ऐसा अगर कभी भी अपने पास हो ए बी सी और डी कोई भी अगर क्वाड्रिलेटरल है, क्या आप लोगों को पता है क्या कि ए वन, ए टू और ए थ्री प्रत्येक क्वाड्रिलेटरल में ऐसा होता है, दोनों डायगोनल्स को मिलाने पर A one into A three बराबर होता है A two into A four के। ऐसा मैंने एक बार आपको क्वाड्रिलेटरल में समझा भी चुका हूं, लिखवा भी चुका हूं। बोलिए प्रत्येक बच्चे को याद है क्या? आप कहोगे हाँ सर बिल्कुल ये चीज हमें अच्छे से ढंग से ठीक से याद है। तो मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, मुझे ये बताइए Trapezium में क्या अपने पास ये दोनों जो होंगे वो इक्वल होंगे?
ये अपने पास यहाँ पर ऐसा होता है, अनपैरेलल साइड जो है दो, याद रखना मैं बार बार बोल रहा हूँ ये बात, अनपैरेलल साइड जो है उसके पास पास वाला जो एरिया होता है वो इक्वल होता है। ये A1 है, ये A2 है और ये A3 है, तो ये भी ध्यान रखना A2 ही होगा, ये बराबर होगा। और इस पर बेस्ड कभी कभार तो हम लोग बहुत अच्छा क्वेश्चन कर लेते हैं आसानी से, कॉन्सेप्ट अगर पता है तो आप लोग सीधे सीधे तरीके से इन क्वेश्चंस को कर पाते हो। तो ये इंटू ये बराबर ये होता है, तो A2 into A to, तो क्या हम लोग लिख सकते हैं क्या कि A2 square बराबर A1 into A three होगा, ये अपना आंसर आ जाएगा। बोलिए आप लोग समझ पाए हो क्या? ये आप लोग स्क्रीनशॉट इन पॉइंट्स को ले सकते हो और बाद में इन चीज़ों को लिख भी सकते हो अगर चाहो तो। बाद में आप लोग इन चीज़ों को लिख लेना, साथ साथ स्क्रीनशॉट ले लो, लेकिन सिर्फ स्क्रीनशॉट ही नहीं रह जाए, ये ध्यान रखना। हम लोगों को ये बोलता है कि दो लाइन एक दूसरे पर, एक लाइन पर दो साइड परपेंडिकुलर हैं, यहां से इस पर ये नब्बे डिग्री का कोण और इस पर ये नब्बे डिग्री का कोण, इसको इससे मिलाने पर और इसको इससे मिलाने पर तो जो दो ट्रायंगल बने, इसका एरिया चार है, इसका एरिया नौ है, तो बताओ इस वाले पार्ट का एरिया क्या होगा। ऐसा आसान सा क्वेश्चन, छोटा सा क्वेश्चन पूछ लेता है। कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो इससे आसान क्वेश्चन इस धरती पर, इस सूरज के नीचे, इस ब्रह्मांड में आपको मिलेगा नहीं। कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो फिर इससे टफ क्वेश्चन भी आप लोगों को मुश्किल से ही मिलेगा, याद रखना। तो मैं आप लोगों को क्या बताना चाह रहा हूं, पहली बात तो ये दो लाइन अगर इस पर नब्बे डिग्री अगर हैं, नाइन्टी और नाइन्टी, अंतः कोणों का योग नब्बे डिग्री है, तो ये दोनों लाइन पैरेलल होंगी। अगर मैं इसको इससे मिला दूं तो मुझे बताइए ये साइड और ये साइड तो पैरेलल हैं, अनपैरेलल साइड वाले एरिया इक्वल होते हैं, और ये अगर x होगा तो ये भी कितना होगा, x होगा। तो x square बराबर आप लोग लिख सकते हो फोर इंटू नाइन और x square equals to thirty six अगर है तो x की जो वैल्यू होगी वो मुझे बताइए क्या छः आएगी। बोलिए सब लोग अच्छे से ढंग से बढ़िया से समझ पाए हो क्या कि ऐसा छोटा और आसान क्वेश्चन आपके सामने बन सकता है जिसको आप लोग आसानी से ढंग से सोल्व कर लोगे। याद रखना, याद रखना और याद रखना। एक छोटी सी बात बताइए मुझे, मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी से आधी और उसके पैरेलल होती है, क्या आपको पता है क्या? ट्रायंगल में दो भुजाओं के मिड पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन होगी वो तीसरी से आधी तो होगी ही होगी और उसके पैरेलल भी होगी। मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी से आधी होती है और उसके पैरेलल होती है, क्या ये बात आपको पता है क्या? क्या ये चीज़ आप लोग जानते हैं क्या? ट्रायंगल में दो साइड के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी से आधी और उसके पैरेलल होगी, ये बात आप लोग ध्यान रखना, ये चीज़ आप लोग याद रखना। तो आइए फिर हम लोग समझते हैं, मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूं। मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं ध्यान से समझिए। देखिए ये अपने पास कोई भी ट्रायंगल है ए बी और सी, मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तो आपको पता लग गई, तो ट्रेपेजियम मैं बताता हूं फिर। यहां पर अपने पास किसी भी ट्रेपेजियम में ये दोनों साइड अगर पैरेलल हैं तो हम लोग क्या कर रहे हैं, ये दो साइड अगर पैरेलल हैं तो कभी भी अपने पास दो साइड ये वाली अनपैरेलल साइड्स हैं, ए बी सी और डी, ए है बी है सी है और डी है। यहां से अगर हम लोग ए डी का मिड पॉइंट, ये क्वेश्चन आ सकता है भाई, ध्यान से समझना, अनपैरेलल साइड के मिड पॉइंट को मिलाने वाला पॉइंट ये P है और ये इसका मिड पॉइंट अपने पास Q है। तो ध्यान रखना PQ की जो लेंथ होगी, PQ की लेंथ अगर कभी भी निकालनी पड़े तो PQ की जो लेंथ होगी दोनों पैरेलल साइड के सम की आधी होगी, AB plus CD का अपने पास जो सम है उसका हाफ होगी, दोनों पैरेलल साइड्स के सम की हाफ होगी। ये बात आपको पता होना चाहिए, ये चीज आप लोग ध्यान रखना। जैसे ये वाला एंगल अगर x, ये वाला लाइन अगर 20 है और ये वाली लाइन अगर अपने पास दिया हुआ है 14 है, देन मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन की लेंथ बताइए। तो बिल्कुल मत घबराना, बिल्कुल मत घबराना, दोनों को जोड़ देंगे अपने पास 34 और दो का भाग देंगे तो आंसर आ जाएगा 17। देखिए मैं थ्योरी को बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल डीप से, बहुत अच्छे से आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। मैं इतना बोल सकता हूं कि इससे बाहर सिंगल क्वेश्चन नहीं मिलेगा, लेकिन इन चीजों को आप लोग पढ़ना, इनको आप लोग थोड़ा सा मतलब अच्छे से पढ़ना ताकि आपका एग्जाम क्लियर हो, ताकि मुझे भी लगे कि हाँ मैंने मेहनत की है तो वो बच्चों के काम में आई है। ये बात आप लोग ध्यान रखना, नहीं तो फिर इन वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं निकलेगा अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो। यहां से अपने पास इसकी जो लेंथ होगी तो इसकी लेंथ दोनों को ऐड करो तो इसकी लेंथ कितनी आ जाएगी 1734 का आधा। ये आप लोग ध्यान रखना, ये आप लोग याद रखना। अब बात आती है कि सर ये क्यों होता है, तो आप लोगों को इसलिए सब कुछ आसान है। मैंने इतना अच्छे से, इतना ढंग से आप लोगों को ट्रायंगल पढ़ाया है कि अगर आप लोग थोड़ा सा भी उसको ध्यान से पढ़ लो तो आपके सामने नया क्वेश्चन बन जाए, पुराना क्वेश्चन बन जाए, इधर से क्वेश्चन आ जाए, दाएं से क्वेश्चन आ जाए, बाएं से क्वेश्चन आ जाए, आपके पास ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ये मान लो x है, ये मान लो y है, प्रूव करना है कि PQ बराबर x plus y by two. और जब बेसिक क्लियर होता है ना तो नए क्वेश्चंस खुद करना शुरू कर देते हो, और आपका सिलेक्शन तभी होगा जब नए क्वेश्चंस आप लोग खुद करना शुरू करोगे और नए क्वेश्चंस आप लोग खुद करना शुरू करोगे। ध्यान से समझिए, यहां पर अगर हम लोग इसको इससे मिला दें तो ये वाला पॉइंट मान लो यहां पर R है, तो इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं, मिड पॉइंट था पहले से दिया हुआ है, अपने पास पैरेलल लाइन अगर है तो अपने पास ये भी मिड पॉइंट होगा, ये आपको पता होगा। अगर यहाँ से पैरेलल लाइन है तो ये रेशियो दो अनुपात तीन है तो इधर वाला भी दो अनुपात तीन होता है। ये वन इस टू वन है तो ये रेशियो भी वन इस टू वन होगा। मिड पॉइंट है तो इधर वाला भी मिड पॉइंट होगा। तो मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन की जो लेंथ होती है वो अपने पास इसका आधा होता है। तो पी आर की जो लेंथ होगी वो मुझे बताइए क्या एक्स बाई टू होगी क्या?
और बताओ अब इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं, ऐसी सेम कॉन्सेप्ट इस ट्रायंगल में लगा दो, मिड पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन होती है इस वाले की लेंथ जो होगी वो कितनी होगी, y by two. तो यहाँ से PQ की जो लेंथ आएगी वो बताओ, PQ की लंबाई जो आ जाएगी वो आएगी x by two में y by two अगर आप लोग जोड़ लेते हो तो ये आ गया x plus y by two, ये अपना आंसर आ जाएगा। बोलिए एकदम ठीक है क्या, क्या आप लोग समझ पाए हैं क्या? यहाँ पर अपने पास x plus y by two ये अपना आंसर आ गया है इस क्वेश्चन का। तो यही तो प्रूव करना था कि इनके सम का आधा, याद रखना, याद रखना, याद रखना। यहाँ पर मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ या क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है, इससे बाहर नहीं आएगा। थ्योरी अच्छे से पढ़ लो, बेसिक अच्छे से पढ़ लो, नए क्वेश्चंस भी खुद करना शुरू कर दोगे। अब जरूरी नहीं ये संख्याएं वहां पर सिर्फ और सिर्फ संख्याएं चेंज होकर आएंगी और इतना तो आपका दिमाग चलना ही चाहिए। यहां पर अपने पास जब भी इस प्रकार से है, ध्यान रखना, ये तो मिड पॉइंट का जो रेशियो था वो तो वन इस टू वन था, ये ए बी सी और डी, यदि कभी भी बराबर सेम रेशियो में बांटने वाली जो लाइन अगर हो, यहाँ पर जरूरी नहीं हमेशा मिड पॉइंट ही हो, अगर यहाँ पर सेम रेशियो में बांटने वाली कोई लाइन हो, ये अपने पास रेशियो मान लो ए और बी और ये रेशियो मान लो ए और बी, अनुपात सेम में बांटने वाली लाइन होनी चाहिए, तो फिर अपने पास इसकी लेंथ क्या होती है, पीक्यू की लेंथ का जो फॉर्मूला होता है इसका हम लोग इससे इंटू करते हैं, ए इंटू हम लोग करते हैं ए बी, और नीचे वाला जो रेशियो है इसका हम लोग इससे इंटू करते हैं, बी इंटू सी डी की जो भी लेंथ है, और डिवाइड कर देते हैं हम लोग किससे, ए प्लस बी से, तो ये अपने पास आंसर आ जाता है। तो मिड पॉइंट में रेशियो वन इस टू वन था, तो वन का इससे इंटू और वन का इससे इंटू, तो वन इंटू वन, वन दिखाई नहीं दिया, नीचे वन प्लस वन वहां पर टू आ गया। लेकिन कभी कभार ये अनुपात भी हो सकता है, ये चीज भी हो सकती है, याद रखना आप लोग। अगला पॉइंट अगर मैं आपको सिखाने की कोशिश करूं, नेक्स्ट पॉइंट यहां पर ये तो था साइड के मिड पॉइंट को, कभी कभार अपने पास ऐसा होगा, ये कोई भी Trapezium है, ये कोई Trapezium है, समलंब चतुर्भुज अगर है और हम लोग इसको इससे मिलाने पर और इसको इससे मिलाने पर ए बी सी और डी, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये अपने पास डी है। अगर हम लोग बी को डी से मिला दें, बी को डी से अगर ज्वाइन कर दें और ए को अगर सी से ज्वाइन कर दें, तो याद रखना ये अपने पास ओ है, लेकिन ओ की मैं बात नहीं कर रहा हूं, ए सी का मिड पॉइंट मान लीजिए पी है, ये ध्यान रखना एओ का मिड पॉइंट नहीं है, ये एसी डायगोनल्स का मिड पॉइंट है, एसी जो विकर्ण है ना उसका मिड पॉइंट है, ये बीडी का मिड पॉइंट है, और मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन की जो लेंथ होती है वो दोनों जो पैरेलल साइड है उनके डिफरेंस की हाफ होगी।
जो दो अनपैरेलल साइड्स अगर हैं तो उनके डिफरेंस के हाफ होती है। मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं या क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ये अपने पास यहाँ पर ध्यान रखना होगा ट्रायंगल से, जो ट्रायंगल में पढ़ा कर आया हूं उसी से होगा। और आप लोगों के नोटबुक में मुझे आंसर चाहिए, मैं देखने तो नहीं आऊँगा आपके घर पर, लेकिन मुझे आंसर चाहिए कि ऐसा क्यों होता है, क्यों होता है उसका आंसर चाहिए। इसका आंसर तो मैं ही बता दूंगा क्योंकि फॉर्मूला आपको मैं बता चुका हूँ। ट्वेंटी माइनस फोर्टीन, छः का आधा, तो इसकी लेंथ कितनी होगी, तीन। ट्रेपेजियम में आप लोग इतनी सी चीज़ें याद कर लो और उसके बाद मेरे साथ साथ कल की क्लास में क्वेश्चंस कर लेना, जिससे आप लोगों को चीज़ें और सीखने को मिलेंगी और मैं आप लोगों को पढ़ा दूंगा। तो ये थी आज की हमारी class. Okay, thank you, bye bye, take care. घर के अंदर रहना और पढ़ाई करते रहना। अगर आपको लगता है कि इससे बढ़िया कंटेंट कहीं पर हमें नहीं मिलता यूट्यूब पर या पेड में भी नहीं मिलता, अगर ऐसा लगता है तो आप लोग इस वीडियो को शेयर और लाइक कर सकते हैं। Thank you.